जी नमस्कार, <clears throat> welcome back to our channel. और आज हम डिस्कस करेंगे Padma Awards 2022 का नॉमिनेशंस हो गया है रिपब्लिक डे के एक दिन पहले, गणतंत्र दिवस की पूर्व संध्या पर। अब इस अवार्ड्स के बारे में पहले कुछ जानेंगे और उससे पहले हम बता देते हैं पद्म विभूषण चार को मिला है, पद्म भूषण सत्रह को, सत्रह चार इक्कीस हुए और एक सौ सात पद्मश्री मिले हैं। टोटल वन ट्वेंटी एट लोगों का नॉमिनेशन हुआ है। अब ये समझ लेते हैं Padma Awards होते क्या हैं और इनकी रैंकिंग क्या है। देखिए, इंडिया का हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड है भारत रत्न, टॉप वन पे सबसे बड़ा अवार्ड माना जाता है। उसके बाद Padma Awards आते हैं। अब Padma Awards में पद्म विभूषण सबसे आ, आ, बड़ा अवार्ड माना जाता है। पद्म विभूषण के बाद पद्म भूषण, फिर लास्ट में पद्मश्री। तो इसके अकॉर्डिंग अगर ओवरऑल देखा जाए तो भारत रत्न टॉप वन हुआ, सेकंड पे पद्म विभूषण हुआ और थर्ड पे पद्म भूषण हुआ और फोर्थ पे पद्मश्री हुआ। बट अगर रैंकिंग को आप छोड़ दें, रैंकिंग एक <clears throat> example होता है ना कि एग्ज़ाम में कभी-कभी इससे भी क्वेश्चन पूछ लेता है कि हाईएस्ट में हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड कौन सा है, और तो उसमें बच्चे पद्म भू पद्म विभूषण और भारत रत्न में कंफ्यूज हो सकते हैं। बट ये सारे अवार्ड्स बहुत ज़्यादा <clears throat> जो अपने सोसाइटी के लिए, अपने फील्ड में बहुत ज़्यादा काम किए हुए होते हैं, उन्हीं को ये सब अवार्ड्स मिलते हैं और इन सब अवार्ड्स में कोई अवार्ड छोटा या बड़ा नहीं होता। अब हम पद्म विभूषण और पद्म भूषण इन दोनों को सत्रह चार इक्कीस इक्कीस पर्सन्स को ये मिले हुए हैं। इनके बारे में एक ओवरव्यू हम देख लेते हैं, ये कौन थे, कौन है और इनका किस फील्ड में योगदान है, तो इसको specially exam point of view से और हमें एज एन इंडियन सिटीज़न भी हमें ये जानना ज़रूरी होता है कि हमारी सोसाइटी के लिए किन महापुरुषों ने कौन-कौन सा काम किया है। तो पद्म विभूषण जो Padma Awards में टॉप पे है, उनमें सबसे पहला नाम है मिस प्रभा अत्रे। इनको कला के क्षेत्र में, in the field of art, उनको पद्म विभूषण मिला है। महाराष्ट्र से बिलोंग करती हैं ये। ये महाराष्ट्र की क्लासिकल वोकलिस्ट है, क्लासिकल सिंगर हैं। अब सिंगर और वोकलिस्ट में थोड़ा फ़र्क ये हो जाता है, बेसिकली जो क्लासिकल गायन करते हैं उन्हें क्लासिकल वोकलिस्ट कहा जाता है और जो सिंगर थोड़ा सा अलग कॉन्सेप्ट हो जाता है फिल्मों में बैकग्राउंड सिंगिंग और ये सब। तो क्लासिकल वोकलिस्ट हैं मिस प्रभा अत्रे। उसके बाद श्री राधेश्याम खेमका, बहुत बड़ा नाम है इनका। लास्ट ईयर ये इनकी इनका स्वर्गवास हो गया था। इनको पोस्ट थॉमस मिला है अवार्ड मरणोपरांत। पद्म विभूषण मिला है लिटरेचर एंड एजुकेशन में। ये उत्तर प्रदेश से बिलोंगिंग है। इनका जन्म हुआ था बिहार में, बट यूपी में काशी में गीता प्रेस जो जारी होता है, गीता प्रेस के नाम से श्री राधेश्याम खेमका को आप अपने दिमाग में, अपने मस्तिष्क में एक स्कीमा बना लीजिए।
गीता प्रेस के संचालन समिति के अध्यक्ष थे और इनकी एक पत्रिका कल्याण, वो उसका संपादन करते थे, लेखक भी थे। तो पिछले वर्ष इनका देहावसान हो गया था। उसके बाद जनरल बिपिन रावत शहादत हुई थी इनकी अभी शायद महीने भर पहले ही प्लेन क्रैश में हेलीकॉप्टर दुर्घटनाग्रस्त हो गया था इनका। तो इनके बारे में भी सबको पता ही होगा, लेकिन इनके बारे में एक थोड़ा डीप नॉलेज रखनी होगी, क्योंकि ये पहले सीडीएस थे भारत देश के, क्योंकि इनसे पहले सीडीएस का कोई पद नहीं था। सीडीएस की पोस्ट बनाई गई। भारतीय सेना के तीन अंग हैं, जल, थल और वायु सेना। तीनों में प्रॉपर कोऑर्डिनेशन हो, तीनों में प्रॉपर कम्युनिकेशन बिल्डअप करने के लिए एक CDS chief of defence staff, सारे डिफेंस के डिफेंस के तीनों बॉडीज़ के जो चीफ हैं वो जनरल बिपिन रावत थे। इनकी रिपोर्टिंग डायरेक्ट प्रेसिडेंट को थी। और पहले क्या था, तीनों से तीनों सेनाओं के अध्यक्ष जो है उनका तीनों सेनाओं का सुप्रीम एक तरह से राष्ट्रपति को माना जाता था, अभी भी है। तीनों सेनाओं के हमारे अध्यक्ष, तीनों सेनाओं के सुप्रीम राष्ट्रपति। तो उसके बाद सीडीएस बिपिन रावत जी का नाम था, सीडीएस का पद बनाया गया था। सिविल सर्विस इसीलिए लिखा हुआ है। ये उत्तराखंड के रहने वाले थे। अब इनका जो विमान था, मेड इन रशियन विमान था, वो आपके I think Telangana Telangana region में आ, इनका प्लेन क्रैश हो गया था, चौपर था, और उसमें फोर्टीन लोगों की शहादत हुई थी, जिसमें बहुत से एक इनकी वाइफ थी और और उसमें और भी आर्मी के रैंक के कई सारे ऑफिसर्स थे, जिसमें कर्नल भी थे, सूबेदार भी थे। तो इस तरह के इनके बारे में थोड़ा सा हम डिटेल स्टडी कर लेंगे किसी अलग वीडियो में। करंट अफेयर के प्रोस्पेक्टस से बहुत इंपॉर्टेंट है। उसके बाद Shri Kalyan Singh, public affairs mean politician, ये यूपी से बिलोंगिंग थी, उत्तर प्रदेश के चीफ मिनिस्टर थे। 1990 में अयोध्या में जब आंदोलन स्टार्ट हुआ था, उस समय मुलायम सिंह यादव जी की सरकार थी, तो वहाँ पे कार सेवकों पे गोली वोली चली थी। फिर उसके बाद गवर्नमेंट फिर बीजेपी की आई, कल्याण सिंह या यूपी के चीफ मिनिस्टर बने थे। फिर 1992 में बाबरी विध्वंस, बाबरी डिमोलिशन के बाद इनको फिर दोबारा इनको सत्ता नहीं मिली थी। उसके बाद पद्म भूषण सत्रह पर्सन्स को मिला है। इनके बारे में भी वन टू वन एक ब्रीफ तो नहीं बट शॉर्ट आप थोड़ा सा बता देते हैं। श्री गुलाम नबी आज़ाद राज्यसभा सांसद थे, कांग्रेस लीडर और वेटरन कांग्रेस लीडर कह सकते हैं आप इनको। जम्मू कश्मीर से बिलोंगिंग है इनकी। उसके बाद Shri Victor Banerjee, art means कला के क्षेत्र में पश्चिम बंगाल से बिलोंगिंग है। ये एक्चुअली एक्टर, इनकी एक्टिंग की फील्ड में इनको ये पद्म भूषण अवार्ड मिला है। फिर उसके बाद मिस गुरमीत बावा, मरणोपरांत पद्म भूषण मिला हुआ है कला के क्षेत्र में पंजाब। ये पंजाब की फोक सिंगर थी, लोक गायिका थी और लोक गायन के क्षेत्र में इनका बड़ा योगदान था, बड़ा नाम था, इसलिए इनको जो है फोक सिंगिंग में पद्म भूषण कला के क्षेत्र में मिला है। उसके बाद श्री बुद्धदेव भट्टाचार्य भट्टाचार्य जी, ये पॉलिटिशियन हैं, वेस्ट बंगाल के कम्युनिस्ट लीडर हैं और इनको भी पद्म भूषण मिला है। अब कुछ रूमर्स हैं कि इन्होंने पद्म भूषण लेने से, एक्सेप्ट करने से मना कर दिया है, बट वो अभी जब तक कंफर्म नहीं हो जाता तो हम उसको कंफर्म नहीं कह सकते, बट ये रूमर है। उनके बाद है, उसके बाद है बुद्धदेव के बाद श्री नटराजन चंद्रशेखरन। इनके बारे में बहुत ज़्यादा थोड़ा सा स्टडी कर लेना। ये टाटा सन्स के सीईओ हैं, टाटा ग्रुप के सीईओ, इसीलिए इनको ट्रेड एंड इंडस्ट्री में महाराष्ट्र स्टेट से इनको पद्म भूषण मिला है। उसके बाद का जो ये है श्री कृष्णा एला एंड श्रीमती सुचित्रा एला डुवो, दो लोगों को मिला हुआ है कंबाइंड रूप से ट्रेड इंडस्ट्री में। ये बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है और आप लोगों को शायद पता होना चाहिए या नहीं पता होगा तो हम बता देते हैं। भारत बायोटेक के फाउंडर हैं मिस्टर एंड मिसेस एला। इनको ट्रेड इंडस्ट्री में भारत बायोटेक वही कंपनी है जिसने स्वदेशी निर्मित वैक्सीन कोवैक्सीन कोवैक्सीन का निर्माण किया था। C O V A X I N Covaxin जो हमारी इंडियन वैक्सीन है वो भारत बायोटेक ने बनाया और उसी भारत बायोटेक के फाउंडर हैं। तो ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। मिस मधुर जयफ्री, ये यूएसए सिटीजन है, भारतीय मूल की अमेरिकी नागरिक। इनको अदर्स क्यूलिनरी में पाक शास्त्र में, पाक शास्त्र में भोजन विद्या में, भोजन से संबंधित, और ये एक्ट्रेस भी एक्ट्रेस भी हैं और इनका भोजन से संबंधित, खाने पीने से संबंधित फूड का जो पूरा का पूरा एक अपना साइंस है उससे रिलेटेड इनको भारतीय मूल के अमेरिकी नागरिक हैं, इनको ये पद्म भूषण मिला है। श्री देवेंद्र झझारिया, इनका नाम तो सबने सुना होगा, पैरा पैरा एथलीट है ये, पैरालंपिक्स में इन्होंने कई बार मेडल जीते हैं। I think 2014 में इन्होंने गोल्ड मेडल देश के लिए लाया था जेवलिन थ्रो में, भाला फेंक में, राजस्थान से बिलोंगिंग है। और थोड़ा सा इनके बारे में कितने मेडल्स कब कब इनको मिले हैं इसके बारे में, इनके बारे में थोड़ा सा डिटेल्ड स्टडी हम करेंगे। श्री राशिद खान कला के क्षेत्र में उत्तर प्रदेश, ये क्लासिकल सिंगर हैं यूपी के, I think UP के बदायूं या उसी के आसपास कोई डिस्ट्रिक्ट है, वहाँ से बिलोंगिंग है इनकी। और उसके बाद श्री राजीव मेहरिषि सिविल सर्विस राजस्थान, ये सी ए ए जी थे, कैग थे, महानियंत्रक एवं लेखा परीक्षक, जो कैग अपना विभाग है, कैग डिपार्टमेंट है, उसके चीफ रह चुके हैं और इसको इसलिए इनको सिविल सर्विस में पद्म भूषण मिला है। उनके बाद आते हैं श्री सत्यनारायण नडेला, बहुत बड़ा नाम है भारत के लिए, अमेरिकी नागरिक हैं, भारतीय मूल के। तो भारतीय मूल के सत्या नडेला जी माइक्रोसॉफ्ट के संस्थापक हैं। माइक्रोसॉफ्ट जो टेक जायंट है, कोई ऐसा नहीं होगा जो नाम सुना नहीं होगा। और सत्या नडेला जी को इसलिए पद्म भूषण मिला है। उनके बाद और भी बहुत बड़ी हस्ती हैं श्री सुंदरराजन पिचाई, जिनको हम सुंदर पिचाई बोलते हैं। इनको भी टेक इंडस्ट्री में भारतीय मूल के यूएस सिटीजन है, अमेरिकन नागरिक। ये आ, अपना गूगल के सीईओ हैं और साथ में एक और कंपनी है आ, जिसका नाम आ, उस कंपनी का नाम टिग्नामेट्री ऐसे कुछ नाम है, वो भी मेरे माइंड से मिस हो रहा है, बट ये नाम ज़रा याद रखिएगा। सुंदर पिचाई को भी पद्म भूषण मिला है और सत्या नडेला जी को भी पद्म भूषण मिला है और दोनों भारतीय मूल के अमेरिकन सिटीज़न है, एग्जाम में पूछा जा सकता है। सुंदर पिचाई की जो करंट कंपनी है जिसके वो सीईओ है, उसके बारे में थोड़ा सा पढ़ लीजिएगा, हम भी एक बार देख लेंगे, जो दिमाग से एक बार ही हमारी उतर गया, अभी याद आएगा तो हम डिस्कस कर लेंगे। फिर श्री साइरस पूनावाला, इनका भी नाम, इनको आप साइरस पूनावाला जी को जोड़ के देखिए कृष्णा एला एंड सुचित्रा एला के साथ, क्योंकि दोनों को एक ही फील्ड में मिला है। Shri Cyrus Cyrus Poonawalla Serum Institute के आ, स, क्या बोलते हैं, सीरम इंस्टीट्यूट के फाउंडर हैं, जिस सीरम इंस्टीट्यूट ने आ, बनाया था कोविशील्ड नामक वैक्सीन। भारत में दो वैक्सीन <clears throat> लगाई गई थी, दो वैक्सीन अभी प्रचलित हैं। एक कोवैक्सीन है जिसका निर्माण किया था भारत बायोटेक ने, जिसके फाउंडर हैं श्री कृष्णा एला and Shrimati Suchitra Ella, I think husband wife हैं, जो भी हों। और उसके बाद श्री साइरस पूनावाला सीरम इंस्टीट्यूट के ये संस्थापक, सीरम इंस्टीट्यूट के फाउंडर या को फाउंडर, और ये श्री साइरस पूनावाला की ही कंपनी सीरम इंस्टीट्यूट ने ब्रिटिश कंपनी के साथ मिलकर बनाया है कोविशील्ड नामक वैक्सीन, जो मोस्ट वाइडली इंडिया में वैक्सीनेटेड जो हुए हैं वो कोविशील्ड से ही हुए हैं। और कोविशील्ड को ही सबसे पहले डब्ल्यू एच ओ द्वारा प्रमाणित किया गया था। कोवैक्सीन को तो अभी रिसेंटली डब्ल्यू एच ओ ने रिकॉग्नाइज़ किया है। तो रिकॉग्निशन के मामले में कोवैक्स कोविशील्ड को सबसे पहले डब्ल्यू एच ओ ने रिकॉग्नाइज़ किया था। और एक टाइम ये था कि कोविशील्ड वालों को ही विदेश जाने, विदेश में जाने की अनुमति थी, कोवैक्सीन को फॉरेन नेशंस नहीं ले रहे थे क्योंकि डब्ल्यू एच ओ ने रिकॉग्नाइज नहीं किया था। उसके बाद है मरणोपरांत श्री संजय राजा राम, मैक्सिकन साइंटिस्ट, भारतीय मूल के, इसीलिए साइंस एंड इंजीनियरिंग में इनको ये पद्म भूषण अवार्ड मिला है। इनके बारे में थोड़ा सा और जान लेते हैं। श्री संजय राजा राम भारतीय मूल के मैक्सिकन साइंटिस्ट, इनको 2014 में वर्ल्ड फूड प्राइज़ मिला हुआ था। और उसके बाद है miss Prabha Rai, literature and education, Orissa से बिलोंगिंग है इनकी। इन ये एक तरह से नॉवेलिस्ट हैं, उड़िया भाषा में नॉवेल्स लिखती हैं, पत्रिकाएं इनकी हैं, कई पुस्तकों का इन्होंने जो है संपादन किया है, कई पुस्तकें लिखी हुई हैं, कई सारे नॉवेल्स लिखे हुए हैं और साथ ही साथ एजुकेशन फील्ड में इनका बहुत बड़ा योगदान रहा है, खासकर उड़ीसा के क्षेत्र में। उड़ीसा बहुत ही पिछड़ा पिछड़े स्टेट्स में से वन ऑफ द मोस्ट क्या बोलते हैं उसको, one of the most backward states of India, उसमें यूपी, बिहार, उड़ीसा ये सब आते हैं, वेस्ट बंगाल भी आता है। तो प्रभा, मिस प्रभा राय, इनको लिटरेचर एंड एजुकेशन में मिला हुआ है। इनकी स्पेशलिटी ये उड़िया भाषा में नॉवेल्स और उड़िया भाषा में कई सारी किताबों को लिखना, एजुकेशन के क्षेत्र में काम करना। फिर आते हैं स्वामी सच्चिदानंद, गुजरात के आध्यात्मिक गुरु हैं, गुजरात से बिलोंगिंग है, आध्यात्मिक गुरु हैं। इन्होंने कई आध्यात्मिक पुस्तकें लिखी हुई हैं, इसलिए इनको लिटरेचर एंड एजुकेशन में पद्म भूषण मिला है। और last but not least Shri Vashisht Tripathi, Uttar Pradesh से बिलोंगिंग है, बी एच यू के प्रोफेसर हैं या रिटायर्ड प्रोफेसर। इन्होंने कई सारी पुस्तकें लिखी हुई हैं और इसीलिए इनको लिटरेचर एंड एजुकेशन में ये अवार्ड प्रदान किया गया है। मतलब नॉमिनेशन हुए हैं और नॉमिनेशन होने का मतलब ये है कि अवार्ड मिल जाएगा। अब देखिए पद्मश्री में 107 नाम है।
इन सब का भी एक बार थोड़ा सा फोकस कर लेना। इसी 107 में नीरज चोपड़ा जो गोल्ड मेडल लेके आए थे उनका भी नाम है, और भी कई सारे नाम हैं, तो इस पे हम अलग से डिस्कस कर लेंगे 107 के बारे में, क्योंकि हमें भी उन 107 के बारे में सबके बारे में नहीं पता, कुछ 10-20 के बारे में ही पता है। तो ज़्यादा डिटेल हम थोड़ा वीडियो वो ज़्यादा लंबा जाएगा और इसलिए थोड़ा सा हम इनके बारे में स्टडी करके तब आपको पूरा बता पाएंगे पद्मश्री अवार्डीज़ के बारे में। तो सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है हमारे लिए एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ व्यू से पद्म भूषण और पद्म विभूषण। तो पद्म विभूषण 4, पद्म भूषण 17। तो इनमें सबसे ज़्यादा बिपिन रावत जी का जो आ, कौन सा हेलीकॉप्टर था, कौन सा वो ज़िला था जहाँ पे ये कैजुअल्टी हुई, शहादत हुई और डेट क्या थी, ये सब चीज़ें देखनी पड़ेगी और थोड़ा याद रखनी पड़ेगी। और इनके बारे में श्री कृष्णा एला और श्रीमती सुचित्रा एला, श्री नटराजन चंद्रशेखरन, ये भी इम्पोर्टेंट हैं। मधु जैफरी, देवेंद्र झझारिया और राजीव मेहरिषि भी इम्पोर्टेंट हैं। सत्या नडेला और सुंदर पिचाई हमेशा इम्पोर्टेंट रहे हैं एग्ज़ाम के लिए, करंट अफेयर्स के लिए। श्री साइरस पूनावाला का नाम जुड़ गया है, ये एग्ज़ाम में ज़रूर पूछे जाएंगे। उसके बाद श्री स्वामी सच्चिदानंद और श्री वशिष्ठ त्रिपाठी जी के बारे में भी पूछे जाएंगे। तो एक हमने ओवरव्यू बता दिया, एक ऊपर ऊपर से सारांश हमने बता दिया, और आप थोड़ा सा इन सबको अलग से पढ़ लीजिएगा। और वीडियो अगर जानकारी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल को सपोर्ट करें। धन्यवाद, नमस्कार।